लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए उन्नी सो उन्नी सक्साल अंग्रेजी हकुमत ने जलियावाला बाग में दिर्दोष्ट लोगों का सप्लियान के लाइब इस नरु संहार के बाद एक बारा साल का लड़का उस कटना स्थल्पन वह खुश्मिजाश और चंचल बालक लेकिन उसने जलियावाला बाग में जो देखा वह उसकी सोच को परे था वस्तब्द था यह सोचकर कि कोई भी इतना निर्दई कैसे हो सकता है वह मासुम गुस्से की आग में चलने लगा था उसी जलियावाला बाग में उसने अंग्रेजी शासन के खराब लड़ने की किसम खाई देखा एक हुकुमत जिसका दुनिया के इतने बड़े हिस्से पर शासन था इसके बारे में कहा जाता था उनके शासन में सूर्य कभी अ बस्त नहीं होता इतनी ताकतवर हुकुमत एक 23 साल के युवक से भैवीत हो गई थी शहीद भगत्सी प्रावक्रमी होने के साथ साथ दिद्वान भी थे चिंतक थे अपने जीवन की चिंता किये बगेर भगत्सी और उनके क्रांती भी साथ यो ने ऐसे साहसिक कारियों को अ वे जब तक जीए सिर्फ एक मिशन के लिए जीए और उसी के लिए उन्होंने अपना बलिदान दे दिया वह मिशन था भारत को अन्याय और अंग्रेजी साथन से मुक्ति दिलाना हम बगत्सी बन पाएं या न बन पाएं लेकिन बगत्सी जैसा देश प्रेम देश के लिए कुछ कर गुजरने का जज़बा जरूर हम सब के दिलों में हो सहीद बगत्सी को यही हमारी सबसे बड़ी स्रत धान जिले हो मैं समस्त देश वास्यों के साहस और विर्ता की प्रतिमुर्ति शहीद बील बगत्सी को नमन करता हूँ